Kaise hain aap Sab? आप सभी का वेलकम है आज की इस वीडियो के अंदर। और आज हम बड़ी ही ज़रूरी बात करने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके जो crypto हैं एक्सचेंजेस के ऊपर वो कैसे सेफ रहेंगे, क्या वो सेफ हैं या नहीं है, क्योंकि जो अभी हमने एक एक्सचेंज को कोलैप्स होते हुए देखा है, दिवालिया होते हुए देखा है, कहीं ऐसे नज़ारे हमको और एक्सचेंज के साथ तो देखने को नहीं मिलेंगे। एक रिस्क ज़रूर है और इस टाइम पे सबसे पहली जो फर्स्ट प्रायोरिटी है वो है अपने क्रिप्टोज को, अपने फंड्स को सेव करना, है ना, और सेफली रखना, क्योंकि ये चीज़ हमने देखी FTX के साथ कितने सारे यूज़र्स यहाँ पे जो है इम्पैक्ट हुए FTX एक्सचेंज के दिवालिया होने से। तो आज हम बात करेंगे कि crypto safe कैसे रखें। मतलब अगर आपने एक मोटा पैसा बोलते हैं ना, अगर आपने डाला हुआ एक्सचेंजेस में crypto आपने रखे हुए हैं लेके लॉन्ग टर्म के लिए, नेक्स्ट बुल रन के लिए, तो उन crypto को आपको सेफ रखना भी ज़रूरी है, क्योंकि हम बहुत सारी चीज़ें देख रहे हैं इंडस्ट्री के अंदर, बहुत सारी हैकिंग एक्टिविटीज़ भी देख रहे हैं। एक कभी कोई एक्सचेंज हैक हो जाता है, कभी कोई एक्सचेंज दिवालिया हो जाता है। मैं ये नहीं कह रहा इस, इस तरह की चीज़ें सभी एक्सचेंजेस पे इम्पैक्ट डालेंगी, लेकिन मार्केट्स पे इम्पैक्ट डालती हैं और यूज़र्स पे इम्पैक्ट डालती हैं, बहुत बुरा है ना। जितने रिटेल इन्वेस्टर हैं उन पे बहुत बैडली इम्पैक्ट पड़ता है इन सब चीज़ों का। और ऐसे में एक टेंशन फ्री वाला अगर आप चाहते हैं कि भैया मेरे crypto एक टेंशन फ्री मैं ऐसी जगह रख दूं जहां मुझे बिल्कुल भी टेंशन ना हो, एक्सचेंज को अगर कुछ हो रहा है या एक्सचेंज हैक हो रही है, अगर ऐसा कुछ सीन हो भी रहा है तो मुझे कोई दिक्कत ना हो, तो एक सबसे ज़रूरी टिप यहाँ पे जो है अपने फंड्स को, अपने crypto को सेफ रखने का ये है। आज के टाइम में आप देख रहे हो सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस जितनी है उन पे इस टाइम पे ये जो FTX कोलैप्स हुई उससे जो है खतरे के बादल मंडरा रहे हैं। बहुत सारे लोगों का बिलीव टूट गया और इतनी ज़्यादा यहाँ पे विड्रॉ भी किए गए, 2 लाख बिटकॉइन निकल गए सेंट्रलाइज्ड एक्सचेंजेस से FTX कोलैप्स होने के बाद। 1.1 मिलियन इथीरियम निकल गए। इसके अलावा स्टेबल कॉइन्स, बाकी crypto कॉइन्स, आप देख सकते हो कितनी बड़ी क्वांटिटी में लोग अपना जो है फंड, अपनी जो crypto है सेंट्रलाइज्ड एक्सचेंजेस से निकाल रहे हैं। कहाँ शिफ्ट कर रहे हैं? शिफ्ट भी अगर आप देखो कहाँ कर रहे हैं, डेक्स के ऊपर, जो Trust Wallet आप जो यूज़ करते हो। आजकल Binance से Trust Wallet में crypto कैसे सेंड करें ये बड़ा हाइप में चल रहा है ना। इसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, इसका उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा कि Binance से Trust Wallet में कैसे crypto सेंड कर सकते हैं। अब बहुत सारे लोग बोलते हैं कि Trust Wallet भी सेफ नहीं है। देखो डेक्स भी सेफ नहीं है। अगर आप कुछ ऐसी चीज़ें करते हो, अगर आप कुछ ऐसे लिंक्स के ऊपर क्लिक करते हो, अपने वॉलेट्स को कनेक्ट कर देते हो, कोई एयर ड्रॉप ले रहे हो या कुछ भी कर रहे हो, हमने आपको हमेशा कहा है कि अगर किसी अननोन लिंक पे आपको जाल में फंसाने के लिए होता है वो अननोन लिंक कि आपको इतने crypto मिल जाएंगे, आपको ये मिल जाएगा, आपको वो मिल जाएगा, उस लिंक पे आप क्लिक करके अपना वॉलेट भी कनेक्ट कर रहे हो, है ना, ठीक है, तो वो एक रिस्क होता है, वहाँ से आपके जो है crypto साफ होने का पूरा रिस्क होता है। तो ऐसे में अगर वो गलती कर रहे हो तो डेफिनेटली Trust Wallet में भी आपका crypto साफ हो सकते हैं। लेकिन आप चाहते हो कि Trust Wallet में भी ना रखें, डेक्स में भी ना रखें, लेकिन कुछ तो आपको डेक्स में रख देना चाहिए, है ना। मैं आपको ये नहीं कह रहा कि एक ही जगह आप सारे crypto स्टोर करके रख दो, ना एक्सचेंजेस पे ना ही डेक्स पे। अगर एक सेफ तरीका, सबसे बड़ा जो सेफ तरीका है आज के टाइम में मार्केट में, कि crypto को आप अपने हार्डवेयर वॉलेट में रख सकते हो। आपने crypto ले रखे हैं, अच्छी क्वांटिटी में ले रखे हैं, अच्छा पैसा आपने लगा रखा है, तो उस पैसे को बचाना बहुत ज़रूरी है। उस पैसे को, उस crypto को आप सेफ तभी रख पाओगे जब, मैं ये नहीं कह रहा सभी एक्सचेंजेस यार कोलैप्स हो जाएंगी, ठीक है, लेकिन एक रिस्क ज़रूर हो चुका है। अब यहाँ पे जो है हार्डवेयर वॉलेट ही सहारा बन सकते हैं। बहुत सारी कंपनीज के वॉलेट हैं, ट्रेजर का आप देख सकते हो, सेफ पाल का देख सकते हो, यहाँ पे लेजर जो एक कहते हैं ना इंडस्ट्री का बड़ा लीडर है हार्डवेयर वॉलेट्स के अंदर। तो इन सब की वॉलेट्स की डिटेल जो है हम अपने Telegram Channel पे प्रोवाइड कर देंगे। लेकिन सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस से जो आप थोड़ा बहुत ट्रेडिंग कर रहे हो वो बात अलग है, ट्रेडिंग के लिए आपको रखना ही पड़ेगा एक्सचेंजेस के ऊपर, वो तो आप एक्सचेंज के ऊपर ही करोगे ट्रेडिंग, है ना। उसके अलावा डेक्स में भी आप थोड़ा बहुत रख सकते हो, लेकिन अगर आपने एक अच्छा खासा पैसा लगा रखा है तो उसको ट्रांसफ़र कर लो हार्डवेयर वॉलेट में, वो वॉलेट आपके पास रहेगा और हमेशा सेफ, ठीक है, एंड सिक्योर। ना आपको यहाँ पे एक्सचेंज के साथ अगर कल को कुछ होता है ना वो दिक्कत, ना एक्सचेंज पे अगर कोई हैकिंग होती है तो उसकी भी कोई आपको दिक्कत नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि आपके crypto ऑलरेडी हार्डवेयर वॉलेट में है और सेफ है। तो आज के टाइम में ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया कि जितनी crypto आपने खरीदी है, आपका हार्ड अर्न मनी जो है वो ऐसे ही ना चला जाए या एक्सचेंज हैक हो जाए या कुछ भी हो जाए यार, है ना। FTX का जो, जो हुआ FTX के साथ वो किसी को एक्सपेक्टेड नहीं था। तो हार्डवेयर वॉलेट में आप जो है अपना crypto ट्रांसफ़र कीजिए और जल्दी से जल्दी कीजिए, है ना, अगर आपको सेफ और सिक्योर रहना है। और बाकी जो ट्रेडिंग है जो थोड़ा बहुत आप कर रहे हैं वो एक्सचेंजेस पे कर सकते हैं, थोड़ा डेक्स पे कर दीजिए, थोड़ा सेंट्रलाइज पे कर लीजिए, Binance को यूज़ कर सकते हैं, नंबर वन एक्सचेंज है, है ना। तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है आज के टाइम में। I hope इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।